हेलो दोस्तों, नमस्कार। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कीवी ब्राउज़र में एक्सटेंशन कैसे यूज़ करते हैं, कैसे ऐड करते हैं, कैसे रन करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्यों है कीवी ब्राउज़र ही चलाना, ठीक है। तो देखिए होता क्या है कि मोबाइल में बहुत सारे एप्लीकेशन को एक साथ रखना थोड़ा दिक्कत होता है, लेकिन काफ़ी लोगों के लिए ठीक भी होता है, जिसको जो भी पसंद आए। लेकिन क्या होता है, कभी-कभी बहुत सारे लिंक आते हैं तो वो वॉलेट कनेक्ट करने के लिए मांगते हैं या वॉलेट के ज़रिए ही वो Airdrop में पार्टिसिपेट कर सकते हो। अब जैसे अभी लेटेस्ट की बात की जाए तो गागा नोड है, गागा नोड है जो इसका विड्रॉल मिल रहा है वो metamask में कनेक्ट करके ही मिल रहा है। अब बात आती है कि आपको, आपके पास कोई एक वेबसाइट हो जहां पर सारे आपके एप्लीकेशन को रन किया जा सके, जैसे ट्रस्ट वॉलेट है, metamask है, फैंटम वॉलेट है, एटॉमिक वॉलेट है, केपलर वॉलेट है, बहुत सारा। तो कोई एक ऐसी वेबसाइट हो जहां से सबके सब आपके एक्सेस हो जाए। अगर वही चीज़ आप मोबाइल में रखते हो तो क्या करना है कि वो सारे जो क्लेम या Airdrop में ज्वाइन के लिए जो आपका लिंक है वो सब अलग-अलग वॉलेट में जाना पड़ेगा, जो कि सब वॉलेट जो है सत्तर सत्तर सौ सौ एम बी के हैं, तो ये दिक्कत होती है। और कीवी ब्राउज़र इसीलिए अच्छा माना जाता है, यहाँ पर एक ही एप्लीकेशन के अंदर सारे आपके वॉलेट आ जाते हैं। आप चाहो तो सारे वॉलेट को नया बना के डाल सकते हो, चाहे आप पुराने वाले को ही सीड फ्रेज ला के इसमें लॉगिन कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पर हम शुरू करते हैं कीवी ब्राउज़र। आपको कहीं से भी कीवी ब्राउज़र इंस्टॉल नहीं करना है। सबसे पहले आपको जाना है PLAYSTORE पर, यहाँ पर टाइप करना है कीवी ब्राउज़र। तो आप इसका देख लोगे, ये जो 3.8 की रेटिंग है, बहुत सारे इंस्टॉलर है, इसका आप कंप्लीट चेक कर लेना कि हाँ ये जेन्युइन है। तो यहाँ पर आपको इसको इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल का बटन आएगा, हमारे में ओपन आ रहा है तो हम इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हम कंप्लीट बेसिक सा पूरा का पूरा बताएंगे, कोई भी चीज़ें मिस नहीं होगा। तो देखिए आपका कीवी ब्राउज़र ओपन हो गया, लेकिन अभी आपको यहाँ समझ नहीं आएगा कि कैसे सारे वॉलेट यहाँ पर एक्सेस करने हैं, कैसे एक ही ब्राउज़र के अंदर सारे वॉलेट कनेक्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ये थ्री डॉट पे जाना है। ध्यान दीजिए यहाँ पर एक ही पेज अभी लॉगिन हुआ है, ये आपका होम है। तो आपका जो थ्री डॉट है आपको इसको क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखोगे आपका जो भी extension, MetaMask, trust wallet, Phantom wallet, Keplr wallet जो भी है आपका सब जो ऐड होगा, ये जो डैशबोर्ड मेनू है, ठीक है। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि आपका एक ऑप्शन है एक्सटेंशन, ये इंपॉर्टेंट है, यही चीज़ इंपॉर्टेंट है। इसी को क्या करना है, क्लिक कर लेना है, इसको क्लिक करना है। सबसे पहले आपको कीवी ब्राउज़र ओपन करते ही आपको थ्री डॉट पे यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा, उसके बाद ये एक्सटेंशन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए एक्सटेंशन बहुत सारे फेक भी होते हैं। आपको जो इस वीडियो में बताया जा रहा है या इस तरीके से प्रोसेस आप कहीं दूसरे वीडियो में देखते हो तो यही फॉलो करना, बाकी कोई फॉलो मत करना। जैसे मान लीजिए कोई एयर ड्रॉप क्लेम करने का फेक वेबसाइट है और वो एक छोटा सा आपको लिंक पकड़ाती है, वहाँ पे लिखा रहता है Shiba Inu airdrop claim extension, और ये आपको बोला जाता है कि इसको क्लिक कर लो, क्रोम पे जाके पेस्ट करो, देन वहाँ पर अपना ट्रस्ट वॉलेट या metamask का प्राइवेट की डाल दो। तो ऐसा कभी मत करना, आपको बहुत सारे फेक एक्सटेंशन मिलेंगे, बोला जाएगा कि आप इसको क्लिक करो, क्रोम ब्राउज़र से ओपन कर दो, वहाँ पे जाके आप अपना metamask वॉलेट कनेक्ट करो या ट्रस्ट वॉलेट कनेक्ट करो, उसी के अंदर आप अपना प्राइवेट की डाल दो, लॉगिन हो जाएगा, एयर ड्रॉप मिल जाएगा। तो ऐसा कभी नहीं करना है। बहुत सारा एयर ड्रॉप फेसबुक पे आता है, वहाँ पर सीधा बोलता है कि metamask या ट्रस्ट वॉलेट कनेक्ट करो। जैसे आप एयर ड्रॉप या शिबा इनु क्लेम के लिए उसको क्लिक करते हो, आपसे प्राइवेट की मांगा जाता है, और जैसे ही आप ट्रस्ट वॉलेट या metamask का प्राइवेट की वहाँ पर डालते हो, सीड बार फ्रेज का जो होता है, डालते ही आपके सारे फंड रिमूव कर लिए जाते हैं, सब खाली कर लिया जाता है, चुरा लिया जाता है। तो ऐसा कभी नहीं करना है। तो आपको जो इस वीडियो में बताया जा रहा है वही करना है। इसका एक ही तरीका है जो जेन्युइन तरीका है कीवी ब्राउज़र में कैसे ऐड करना है। तो सबसे पहले जब आप कीवी ब्राउज़र ओपन करते हो और यहाँ पर थ्री डॉट है, थ्री डॉट पर क्लिक करते हो, उसके बाद मेनू खुलता है, डैशबोर्ड मेनू, वहाँ पर एक्सटेंशन है, मैंने बताया अभी। तो एक्सटेंशन को क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका एक ऑप्शन आएगा गूगल, ये जो गूगल है बड़ा सा दिखेगा। एक ही इसका तरीका है, दूसरा कोई तरीका नहीं। दूसरा अगर तो कोई तरीका अपनाओगे तो वो फेक ही होगा और आपके फंड लॉस हो सकते हैं। तो यहाँ पर आ जाइए, आप गूगल को क्लिक करिए। अब गूगल को क्लिक करने के बाद आप यहाँ, यहाँ पर देखेंगे कई सारी चीज़ें आएंगी। तो आपको देखना है कि ये क्रोम का डेवलपर है और ये क्रोम वेब स्टोर है। यही वेब स्टोर इंपॉर्टेंट है, यहीं से सारे एप्लीकेशन आपके जो भी कीवी ब्राउज़र से ऐड करोगे एक्सटेंशन यहीं से चलेगा। इसका वेरिफिकेशन यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो एच टी टी पी एस लिखा है, ठीक है, एच टी टी पी एस, यहाँ पर एच टी टी पी एस का मतलब होता है hyper text transfer protocol security, ये मेन वाला है। क्रोम वेब स्टोर यही मेन वाला है। आप इसको क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए कुछ आपको ऐसा दिखेगा, ठीक है, ओके करना है। अब देखो यहाँ पर ऐसे कंप्लीट नहीं दिखेगा, ये एक्चुअली में कीवी ब्राउज़र जो होता है वो डेस्कटॉप लोगों के लिए होता है, लैपटॉप पीसी वालों के लिए, लेकिन मोबाइल से भी रन बहुत आसानी से होता है। तो आपको क्या करना है, थ्री डॉट पर फिर से क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करते ही यहाँ पर देखोगे पहला एक्सटेंशन क्लिक करके गूगल पर जाने के लिए मैंने बोला और क्रोम वेब स्टोर के लिए जाने के लिए बोला। उसके बाद आपको यहाँ डेस्कटॉप मोड करना है। एकदम इसी वीडियो को फॉलो करना है या इस वीडियो की तरह कोई दूसरा वीडियो हो यही प्रोसेस बताए तो करना है आपको। अब देखिए यहाँ पर ये सब ओपन हो गया, हमने क्रोम डेस्कटॉप मोड कर लिया कीवी ब्राउज़र को, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए ये जो आपका पेज है, दो पेज हमने ओपन किया है, इसी पेज को क्लिक करना है और अब देखिए ये नया पेज, नया टैब जो है, ठीक है। तो नया टैब में आपको क्या लिखना है, metamask, आप जो भी ऐड करना चाहो, metamask wallet, Phantom wallet, Keplr wallet, अदर वॉलेट जो भी है, सोल फ्लेयर वगैरह उसका भी वॉलेट जो भी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप हम metamask ऐड करते हैं। metamask एक्सटेंशन हमको इंस्टॉल करना है, तो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा metamask एक्सटेंशन। ये देखो metamask एक्सटेंशन ये वाला। तो आपको जो भी ऐड करना है अधूरा मत लिखना, trust wallet, MetaMask, trust wallet extension, MetaMask extension वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर आप देखिए ये जो वेब स्टोर है ये metamask वाला आ गया है, ये पहला ही है, ठीक है। H T P H T T P S लिखा है। अच्छा, एक इसकी पहचान होती है, जब आप इसको क्लिक करोगे ना तो ये बोलेगा ऐड करो, फेक वाले में ऐड करने के लिए नहीं आता। आप देखिए ये आ गया, इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखिए ये metamask का लोगो आ गया वेब स्टोर का, और ये आपका ऐड करने के लिए आ गया। थोड़ा सा हम इसको जूम करेंगे, जूम करेंगे, यहाँ पर देखिए ये आ गया, यहाँ पर कंप्लीट दिख रहा है ऐड टू क्रोम। आपके कीवी ब्राउजर metamask ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद आप उसको लॉगिन कर सकते हो। तो यहाँ पर इसको क्लिक करना है, ऐड करना है। थोड़ा सा रिक्वेस्ट होगा, घूमेगा वो, नेट के ऊपर डिपेंड है। तो देखिए यहाँ पर जो कीवी ब्राउज़र के अंदर metamask के trust wallet, Phantom wallet, atomic wallet जो भी है पहले ऐड किया जाता है, उसी को ऐड करना एक एप्लीकेशन का शॉर्ट तरीका होता है कि एक ही ब्राउज़र में सब कुछ हो जाता है और यहीं से जो कोई आपको वॉलेट कनेक्ट करना है तो वो हो जाता है। आपको बीच-बीच में क्या करना, जैसे ये तो ऐड हो गया लेकिन कंप्लीट दिख नहीं रहा, तो आपको फिर से जाना है इसी थ्री डॉट पे। आपको बार-बार चेक करते रहना है कि जो भी आप करो डेस्कटॉप मोड किए रहो। देखो ये हट गया, सर्च करने से ये डेस्कटॉप मोड हट जाता है, तो आपको फिर से डेस्कटॉप मोड करना है, ठीक है, तभी आपका कंप्लीट यहाँ पे शो होगा। तो आप, आप कैसे पता करोगे कि metamask आपका ऐड हुआ कि नहीं हुआ, तो आपको फिर से थ्री डॉट पे जाना है और ये देखोगे तो यहाँ पर आपको दिखाएगा सबसे नीचे देखिए फ्रेंड्स, सबसे नीचे आप देखोगे तो ये आपका ये वॉलेट ऐड हो गया, metamask एक्सटेंशन ऐड हो गया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पर आपका metamask ऐड हो गया। अब यहाँ पर देखिए ये आ गया, यहाँ पर लॉगिन साइन अप, इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं। ये देखिए आपका पूछ रहा है कि आपके पास पुराना वॉलेट हो तो इंपोर्ट कर लो, नहीं है तो आप क्रिएट कर लो, ठीक है। तो हमारे पास तो या आपके पास भी, सबके पास भी लगभग एप्लीकेशन होता ही है, या प्राइवेट की आपने पासफ्रेज आपने सेव किया और एप्लीकेशन डिलीट मारा है तो वहाँ यहाँ पर आप लाके बना सकते हो। आप अलग भी बना सकते हो, जैसे एप्लीकेशन में अलग आपका चल रहा है, यहाँ की भी ब्राउज़र के अंदर आप अलग भी बना सकते हो। चलिए ये तो लॉगिन बस इतना ही है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। आपका देखो ये ऐड हो गया। अब चलिए हम दूसरा कौन सा कर लेते हैं, फैंटम वॉलेट। यहाँ पर आप लिखेंगे तो ये आ जाएगा Phantom wallet extension for Chrome. ये सब कीवी ब्राउज़र के अंदर न्यू टैब करके करना है और आपको फिर से डेस्कटॉप मोड करना है। आप बीच बीच में चेक करते रहना, डेस्कटॉप मोड करके ही चलेगा। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारा कुछ दिख रहा है, ठीक है। तो आपको ये भी दिख रहा है क्रोम वेब स्टोर, और यहाँ पर ये भी दिख रहा है क्रोम वेब स्टोर। तो इसमें देखिए ये जैसे वर्ल्ड दुनिया का मैप बना हुआ, आप इसको भी कर सकते हो, आप इसको भी क्लिक कर सकते हो। ये सब पहले आ, आ जाते हैं। यहाँ पर देखिए फैंटम डॉट ऐप डाउनलोड, तो ये जो डाउनलोड वाला है इसको नहीं करना, ठीक है, आपको ये वाला कर लेना है, ये वाला, ठीक है। तो ये सब करने के बाद एक ऑप्शन आते हैं ऐड करने का, रिमूव करने का। देखो इसमें नहीं आया, ठीक है, आ गया, आ गया, अभी आया। कंप्लीट ओपन होगा। कंप्लीट ओपन होने के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। देखो यहाँ पर फैंटम वॉलेट दिख दिख रहा है इसका आइकॉन, और यहाँ पर ऐड करने के लिए मांग रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा जूम कर लो, ये देखो ऐड करने के लिए आ गया। तो इसको आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा ये सर्चिंग होगा, एक्सेप्ट के लिए परमिशन मांगेगा, यहाँ पर चेकिंग करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से अब ये देखो रिमूव करने का ऑप्शन मांग रहा है, ठीक है। तो, तो सबसे पहले आपको थ्री डॉट पे फिर से जाना है और यहाँ पर नीचे साइड में देखना है बॉटम में, यहाँ पर आप देखिए फैंटम भी हमारा ऐड हो चुका है, ठीक है। metamask तो ऐड था, फैंटम भी ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर हम इस तरीके से ऐड कर लेंगे। इसी तरीके से आपको ट्रस्ट वॉलेट भी यूज़ करना है एक्सटेंशन में, तो आपको न्यू पेज पे जान के, जाके ट्रस्ट वॉलेट एक्सटेंशन या फिर केपलर वॉलेट एक्सटेंशन ऐसे ऐसे सब करना है। और आपको पहचान करना है कि वहाँ पर जो क्रोम वाला ऑप्शन होगा वेब ब्राउज़र, जैसे मान लीजिए चलिए हम ट्रस्ट वॉलेट वाला भी कर लेते हैं, तो आपको क्या करना है, इस सिक्स वाले पेज को ओपन करना है, न्यू टैब पे जाना है और यहाँ पर लिखना है ट्रस्ट वॉलेट एक्सटेंशन। तो यहाँ पर फॉर क्रोम, हर चीज़ में लिखा रहेगा फॉर क्रोम, ठीक है। तो इसी वाले को क्लिक क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ भी आपको जैसे ही ओपन होगा ना, आपको सबसे पहले चेक करना है, डेस्कटॉप मोड कर लेना है। बिना डेस्कटॉप मोड किए नहीं होगा मोबाइल में। अब इसको थोड़ा सा जूम करोगे, यहाँ पर देखिए आ गया, कई सारे ऑप्शन आ गए। जूम करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे जिसमें ये दुनिया बना हुआ है, लोगो, ये लोगो बना हुआ है, और एक है ये trust wallet for Chrome browser. इसमें देखो ट्रस्ट वॉलेट का आइकन बना हो, तो आप इसी को क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसको क्लिक करते ही वो ऑप्शन आना चाहिए जो ऐड है। ऐड जब तक नहीं आएगा तब तक आप उसको बैक करके फिर से करना। आपको देखो इसको फिर से आपको डेस्कटॉप मोड करना है, सर्च करने से वो रिमूव हो जाते हैं, ठीक है। जब तक ऐड करने के लिए ऑप्शन नहीं आएगा तब तक आप इसको आ, मत मानिएगा कि ये जेन्युइन है या नहीं है, ठीक है। देखो अभी इसमें नहीं आया है, ये डाउनलोड का बोल रहा है, डाउनलोड एक्सटेंशन। हम फिर से बैक कर लेते हैं, ठीक है, फिर से बैक कर लेते हैं और उसी पेज पे हम जाते हैं जो हमने सर्च किया है, ट्रस्ट वॉलेट एक्सटेंशन। हाँ ठीक है, आप यहाँ से भी कर सकते हो। ये जो ये वाला ऑप्शन है, आपको डाउनलोड, डाउनलोड फॉर एंड्रॉयड ये सब नहीं करना है, आपको ये वाला करना है।
वो बताता है trust wallet extension for download for Chrome, तो आप इसको करोगे ना तो भी आ जाएगा ऐड का ऑप्शन, या आप जो बेसिक वाला ये देखिए आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आना चाहिए, नहीं आ रहा है तब तक आप उसको सर्च करते रहिए, आप बैक करके, क्योंकि बैक जाने में कोई पैसा थोड़े ना लग रहा है, आप उसको बार बार चेक करते रहिए। देखिए यहाँ पर आ गया ऐड करने के लिए, ठीक है, आप इसको ऐड कर लो। ऐड करने के बाद यहाँ पर आप थ्री डॉट पे जाके चेक भी करना। थ्री डॉट पे अभी देखो हो रहा है, ये आपके नेट के ऊपर डिपेंड है कितनी स्पीड में होता है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन आ गया रिमूव कीजिए, मतलब ऐड हो चुका है। तो थ्री डॉट पे जाएंगे तो यहाँ पे यहाँ बॉटम पे जाएंगे, बॉटम पे जाएंगे तो ये देखो यहाँ पर हमारा ऐड हो गया, फैंटम भी, ट्रस्ट वॉलेट भी, metamask भी। तो बेसिकली आपको metamask ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है। तो अब यहाँ पे इसका ऐड करने का फ़ायदा क्या है, मान लीजिए कि हमने ऐसे किया, मेनू बार में गया, ये आपका डैशबोर्ड है, तो metamask को हमने क्लिक कर लिया। metamask को जब क्लिक करोगे तो आप एप्लीकेशन वाला जो आपका पासफ्रेज है, चाहे आप इसको यहाँ पर कर लो या आप नया भी बना सकते हो, ठीक है, नया भी बना सकते हो। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम अपना इंपोर्ट कर लेते हैं पुराना वाला। पुराना वाला कहाँ पर है, पुराना वाला आपके मोबाइल में जो एप्लीकेशन है इसके सेटिंग में जाओगे, यहाँ पर आप अपना सेटिंग से सीड फ्रेज आप निकाल के कीवी ब्राउज़र में एक्सटेंशन में आप इसको लॉगिन कर सकते हो। तो ठीक, तो काफ़ी लोगों को नहीं पता है, मैं इसमें डिस्क्राइब कर देता हूँ। ये ऑप्शन जो है सिक्योरिटी, यहाँ पर जब भी आप पासफ्रेज निकालने जाते हो तो कुछ ना कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती है। रिवील सीक्रेट, यहाँ पर कुछ आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, गेट स्टार्ट, मतलब वही चीज़ अगर ये खो जाएगा तो क्या मिलेगा कि नहीं मिलेगा। Secret recovery phrase metamask can not help, यानी metamask बोलेगा कैन नॉट हेल्प. यहाँ पर कुछ क्वेश्चन के आंसर देना है, देन आपको यहाँ पर वो गलत होगा तो फिर से ट्राई कर सकते हो। तो अगर आपसे कोई मांगता है पासफ्रेज तो आप उसको स्कैम बोल सकते हो, ऐसे यहाँ पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे पासवर्ड आपको डालते ही आपका आ जाएगा। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, अपना पासवर्ड डाल के पासफ्रेज लॉगिन कर लेते हैं, पासफ्रेज शो कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर अपना पासफ्रेज लॉगिन कर लिया है और ये एक्सटेंशन में आके यहाँ पर हम आप इसको इंपोर्ट कर लेते हैं। इंपोर्ट करने के लिए आपको फिर वैसे ही जाना है, वो ऑप्शन आ भी जाते हैं, कभी-कभी नहीं आता, तो आपको थ्री डॉट पे जाके यहाँ से क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। मान लीजिए कभी-कभी हट जाते हैं, रिमूव हो जाते हैं, तो आपको उसमें परेशान होने का बात नहीं है। यहाँ पर सारे एप्लीकेशन वो शॉर्ट एंड ऐड हो चुका है, जिसको हम एक्सटेंशन बोलते हैं, ठीक है।
यहाँ पर एप्लीकेशन का जो सीड है वो यहाँ पर ला के डालोगे, आपका metamask लॉगिन हो जाएगा। हम यहाँ पर अपना लॉगिन कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, जब भी आप लॉगिन करते हो या क्रिएट करते हो तो फर्स्ट टाइम आपसे पासवर्ड मांगा जाएगा। अगर आपने सेम वॉलेट का पासफ्रेज ला के, यानी कि जो मोबाइल में metamask रन कर रहा है उसी का सीड यहाँ पर ला के डालते हो, पासवर्ड आप दोनों जगह अलग भी रख सकते हो, क्योंकि ये पासवर्ड उस समय के लिए लॉगिन के लिए मांगता है। अब यहाँ पर जब भी आप इसको क्लिक करोगे तो ये पासवर्ड मांग के लॉगिन हो जाएगा। वैसे तो metamask में किसी भी ब्राउज़र पर हमेशा लॉगिन ही रहते हैं, कभी-कभी वो पासवर्ड मांगते हैं जस्ट वेरिफिकेशन के लिए। तो यहाँ पर हम पासवर्ड डाल के इसको इंपोर्ट कर लेते हैं। इंपोर्ट मतलब कि पहले वाला जो हमारा बना है उसी को हम यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पर हम इंपोर्ट वॉलेट पर क्लिक करते हैं और ये हमारा metamask थोड़ा सा रिक्वेस्ट होगा, गॉट इट होगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा नेक्स्ट कर लेंगे। नेक्स्ट करने के बाद ये हमारा लॉगिन हो जाएगा कंप्लीट। यहाँ पर हम इसको हमारा ये आपका पता कैसे चलेगा, सेम आपका एड्रेस वही वाला शो हो जाएगा, ठीक है, जो आपका वॉलेट में है। तो फ्रेंड्स देखिए, अब हम क्या करते हैं, इसको हम हटा देते हैं, ठीक है। हटा देने के बाद हम फिर से कीवी ब्राउज़र के अंदर जाते हैं तो हमारा वो हमेशा लॉगिन ही रहता है। कभी-कभी वो जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए आपका मांग सकता है। देखिए यहाँ पर आपको आना है, फिर से इसको क्लिक करना है, metamask में जाना है, वो आपका वही चीज़ सेम लॉगिन मिलेगा पहले का, ठीक है। तो ये देखो पासवर्ड मांग रहा है, पासवर्ड डालते ही आपका लॉगिन हो जाएगा। आपका पासवर्ड डालते ही आपका लॉगिन हो जाएगा, हो जाएगा। फ्रेंड्स इसका बेस्ट यूज क्या है? बेस्ट यूज ये है कि जैसे मान लीजिए आपका Gaga Node का विड्रॉल मिल रहा है या किसी भी Airdrop का विड्रॉल मिल रहा है, तो आपका बोलेगा metamask कनेक्ट करो। तो ज़रूरी नहीं कि metamask ही बोले, वो बोले फैंटम वॉलेट कनेक्ट करो, वो बोले ट्रस्ट वॉलेट कनेक्ट करो। तो इस तरीके से 15 20 25 वॉलेट होते हैं, सबको आपको मोबाइल में रखना पॉसिबल नहीं होता। तो आप यहाँ पर बना करके आप एक्सटेंशन पे उसको रख सकते हो एक ही ब्राउज़र पे, यानी कि किसी भी ब्राउज़र के अंदर सारे वॉलेट आपके सर्टेन तरीके से एक्सटेंशन यूज रहता है, वहाँ पर आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। तो अभी Gaga Node भी ऐसे ही विड्रॉल दे रहा है, आपको वहाँ पे जाना है, कनेक्ट करके ले लेना है। आप चाहो तो उस जो क्लेम करने का या Airdrop कनेक्ट करने का जो वेबसाइट होता है, आप चाहो तो जो भी बोल रहा है, जैसे फैंटम बोला, metamask बोला, ट्रस्ट वॉलेट बोला, तो उस एप्लीकेशन के अंदर भी जाके सर्च करके आप कर सकते हो। लेकिन फिर आपको सब तरह के एप्लीकेशन रखने पड़ेंगे और कभी-कभी तो होता भी नहीं है, वो वहीं से होगा, कीवी ब्राउज़र से ही होगा। बहुत सारा चीज़ कीवी ब्राउज़र से होता है, दूसरे में एक्सेस भी नहीं हो, हो पाता, क्योंकि अभी फाइव जी का ज़माना चल रहा है, बहुत सारे एप्लीकेशन लेंदी होते हैं, तो एक्सटेंशन फिर ईजी तरीके से चल जाते हैं। तो अभी जो लेटेस्ट में Gaga Node का विड्रॉल मिलेगा, हम नेक्स्ट video बनाने वाले हैं कैसे वो आपके metamask में आएगा, एक्सटेंशन पे कैसे कनेक्ट करना है metamask को, ठीक है, और कैसे क्लेम करना है। तो ये चीज़ बेस्ट रहता है। तो आप एक्सटेंशन, उम्मीद है आप एक्सटेंशन ऐड करना जान गए। तरीके से ऐड करके आप यहाँ से मेनू से उसको कर सकते हो। यहाँ पर सब कुछ आपको दिखना चालू हो जाएगा, ठीक है।
आप।
इसको अच्छे से जैसे जैसे मैंने प्रिकॉशन बताया है आप उसको वैसे ही फॉलो करके करिएगा। अदर कहीं से उसको कोई लिंक मिलता है तो उसको क्लिक करके नहीं करना है, ठीक है। Thank you.